भाई आपने बड़ी नई चीज़ शुरू करी है कि भाई गाड़ी से ट्रैवल करना विदेश। भाई हम तो सोच भी नहीं सकते भाई कि हम तो भाई यहाँ से पहाड़ों पे जाते हैं तो हम सोचते हैं कि यार इतना ज़्यादा ट्रैवल नहीं हो सकता। गाड़ी से बहुत मुश्किल लगता है हमें ट्रैवल।
हाँ मुश्किल है बट ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है। मतलब जब मैंने शुरू किया था उस टाइम पे काफ़ी लोगों के मन में था, जैसे मैंने जब इंट्रो वीडियो डाली ना कि मैं दिल्ली टू लंदन कर रहा हूँ बाय रोड, तो लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा था। कई लोग मजाक उड़ा रहे थे, पर्सनली जो जानते थे यूट्यूबर्स वो भी मजाक उड़ा रहे थे कि ऐसे कैसे हो सकता है।
इससे पहले आप कर चुके थे वैसे ट्रैवल गाड़ी से?
नहीं, गाड़ी से फर्स्ट टाइम था वो मेरा।
अच्छा।
मतलब उससे पहले मैंने दस कंट्रीज़ करी थी, पर वो सोलो फ्लाइट से ही करी थी।
ओके।
पर जब कोविड बीच में आया तो कोविड के टाइम पे क्या था, थोड़ा गाड़ी और बाइक्स में भी इंटरेस्ट एकदम से बिल्डअप हो गया। तो मैंने सोचा अब कोविड के बाद फ़्लाइट से ना करके गाड़ी और ट्रैवलिंग दोनों को मिक्स कर देते हैं और बनाते हैं ऐसा कुछ। अब ऐसा नहीं है कि मैंने पहली बार किया, मेरे से पहले भी बहुत लोगों ने किया हुआ है ये, बट यूट्यूब पे किसी ने नहीं किया था, तो लोगों को पता भी नहीं था ज़्यादा कि कैसे होता है क्या होता है।
भाई ये है अपने आप में एक इंटरेस्टिंग चीज़। अगर आप ये बोल रहे हो गाड़ी से ऑस्ट्रेलिया जा रहे हो तो है तो वो एक ऐसा कॉन्टिनेंट जो पानी से चारों तरफ मतलब घिरा हुआ है, और उसमें तुम गाड़ी लेके जा रहे हो तो वो एक अपने आप में ऑडियंस को अट्रैक्ट कर देती है चीज़ें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो कहते हैं ना कि जैसे आप यूएस का या यूके का नाम सुन रहे हो तो सात समुद्र पार, तो फिर लोगों के मन में वही आता है यार जब सात समुद्र है तो फिर पार कैसे कर रहे हैं गाड़ी से।
गाड़ी से कैसे पार होंगे?
हाँ, बट एक्चुअल में ऐसा है कि मेजर जितनी भी कंट्रीज़ है ना वो सारी बाय रोड कनेक्टेड है, और जो बाय रोड नहीं भी कनेक्टेड है ना वहाँ पे काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ है, जैसे आप शिपिंग कर सकते हो या फेरी में लोड करके जा सकते हो। अब फ्रांस से हम यूके गए थे तो लोगों को नहीं पता, समुद्र के अंदर एक टनल बनी हुई है, उस टनल में ट्रेन जाती है और ट्रेन में हम अपनी गाड़ी लेके जा सकते हैं। तो मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें दुनिया में एग्जिस्ट करती है जो लोगों को पता नहीं है, तो पॉसिबल है करना।
थोड़ा स्टार्टिंग से ही चलते हैं आ, कि कैसे प्लान किया आपने और क्या क्या मतलब ज़रूरत मतलब जैसे लाइसेंसिंग की क्या क्या आपको थी चीज़ें बताओ।
तो यार देखो, मेरा ये मतलब दिल्ली टू लंदन वाली जो चीज़ थी ना, ये मुझे 2019 में पता चली थी कि ऐसा कुछ किया जा सकता है। तो उसके बाद जब कोविड आया तो 2-3 साल तो ऐसे ही निकल गए बीच में। तो मैंने 2022 में फिर फाइनली सोचा कि चलो अब इसको एग्जीक्यूट करना शुरू करते हैं, गाड़ी ढूंढते हैं सबसे पहले तो कौन सी की जाए, मतलब कौन सी ली जाए। अब काफ़ी लोगों के मन में ये भी आता है कि अनमोल भाई गाड़ी क्या लेकर जाए, तो मैं यही कहता हूँ गाड़ी आप कोई भी ले जा सकते हो, मेन चलाने वाले की हिम्मत पे डिपेंड करता है। आप यहाँ से दिल्ली टू लंदन अपना ऑल्टो में भी कर सकते हो और कोई लैंड क्रूज़र भी ले जा सकता है, तो वो चलाने वाले पे ही सब कुछ मैटर करता है। तो मैंने इसके लिए महिंद्रा की स्कॉर्पियो एन चूज़ करी क्योंकि उस टाइम पे उस बजट में फोर बाई फोर व्हीकल था, प्रॉपर एस यू वी है, प्लस लगेज वगेज की कोई दिक्कत नहीं, आराम से। तो 2022 से पूरी प्लानिंग शुरू करी और एक साल लगा पूरा, क्योंकि होता क्या है ना, वीज़ाज़ आपको डेट वाइज लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि किस डेट में आप किस कंट्री एंटर कर रहे हो, उसका वीज़ा उसी टाइम पे वैलिड होना चाहिए। तो उसमें पूरा एक साल लग गया सारे वीज़ाज़ लेने में, गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स करने में, लाइसेंस बनवाने में और जो भी फॉर्मेलिटीज़ वगैरह वो करने में। और फिर तेईस, 2023 के मई में मैंने ट्रिप जो है वो शुरू करी थी।
भाई गाड़ी के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं? जैसे आपके लिए तो इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस हो गया हर कंट्री में जिसमें आप जा रहे हो, है ना? और गाड़ी के लिए क्या क्या चाहिए होगा?
तो जैसे हमारा पासपोर्ट होता है, हम किसी भी देश में जाते हैं तो वीज़ा लगता है, पासपोर्ट पे स्टैंप होता है, उसी तरह से गाड़ी का एक पासपोर्ट होता है जिसे कहते हैं कार्नेट। फुल तो नाम है उसका कार्नेट दी पसाज, पर शॉर्ट फॉर्म में हम उसे कार्नेट बोलते हैं। येलो कलर की बुकलेट होती है जो इंडिया में एक या दो अथॉरिटी है जो इशू करती है आपकी गाड़ी का। तो वो आपका एक तरह से गाड़ी का पासपोर्ट है। और कुछ देश ऐसे होते हैं जो कार्नेट वैलिड नहीं मानते, तो उन देशों के लिए अलग मतलब डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। जैसे चाइना हो गया, तो चाइना में कार्नेट वैलिड नहीं है, वहाँ पे आपको गाड़ी का नंबर प्लेट भी वहीं की लेनी पड़ेगी, चाइनीज़ नंबर प्लेट, आपका लाइसेंस भी वहाँ का अलग बनेगा चाइनीज़ में ही। तो कुछ कंट्रीज़ मानती है कार्नेट, मेजोरिटी कंट्रीज़ मानती है, कुछ कुछ नहीं मानती है।
ओके।
और भाई ऐसा भी होता है, सिंस हम लाइसेंस की बात कर रहे हैं, बाई चांस अगर आप बाहर की कंट्री में ड्राइव कर रहे हो आपका चालान कट जाता है, तो उसकी एक अलग डॉक्यूमेंटेशन होती है, उसका एक अलग तरीके से होता है।
नहीं देखो, हमारे अब जैसे मैं अपनी गाड़ी लेकर गया, वो एच आर नंबर है, इंडियन नंबर, तो जो वहाँ के कैमराज है ना वो तो कभी कैप्चर कर ही नहीं पाएंगे उसको। और जितनी भी बड़ी कंट्रीज़ है ना, वेस्टर्न कंट्रीज़, वहाँ सब जगह पे आपको पुलिस कम ही दिखेगी। जैसे यूके हो गया, यूरोप हो गया, वहाँ पे हर जगह स्पीड कैमराज लगे हुए हैं, मोबाइल फ़ोन के कैमराज लगे हुए हैं, तो ज़्यादातर उसी से चालान होता है। तो वहाँ पे हमारा चालान हो ही नहीं सकता कि आप मतलब 120 की जगह 140 भी चला रहे हो, अगर पुलिस ने नहीं रोका तो तो चालान होना ही नहीं है। पुलिस ने रोक लिया तो दिक्कत है। अब एक दो बार हमारे चालान हुए, जैसे टर्की में हमें लगा था कि चालान नहीं होंगे, तो हम तो अपना मस्त 130 135 बड़े बड़े खुले हाईवेज है, बट जब हम टर्की से एग्जिट लेने लगे ना, यूरोप एंटर करने लगे, तो उन्होंने बॉर्डर पे ही कुछ उनका सिस्टम होगा और कैमराज की सारी रिकॉर्डिंग निकाल के उन्होंने पाँच हज़ार रुपये का चालान पकड़ा दिया कि आपने ये ये स्पीडिंग करी थी, ये करी थी, और फिर वो भरोगे तभी वो आपको एग्जिट इंडिया के पाँच, तो इतने ज़्यादा नहीं थे, शायद एक दो ही चालान कटे होंगे।
पाँच हज़ार इंडिया के पाँच हज़ार? अच्छा।
तो कई देशों में ऐसा होता है कि आपको एग्जिट के टाइम पे रोक लेंगे, कई देशों में नहीं होते चालान, कई देशों में पुलिस ने रोका तो आपको चालान करेंगे, बट एज सच अलग डॉक्यूमेंटेशन कुछ नहीं होता।
ओके।
जैसे अब एक जगह पे यूरोप में हमने किसी कैफ़े के बाहर गाड़ी खड़ी कर दी थी, अब हमें उस कंट्री में चेक रिपब्लिक थी शायद से, हमें उस कंट्री का ये नहीं पता था कि अगर आप किसी भी पार्किंग में गाड़ी खड़ी कर रहे हो तो वहाँ पे एक नंबर लिखा होता है पोल पे, उस नंबर पे मिस कॉल मारनी पड़ती है या मैसेज करना होता है कि आप इतने घंटे के लिए गाड़ी छोड़ के जा रहे हो और फिर आप जा सकते हो। पार्किंग फ्री थी, कोई पेड नहीं थी, पर वो मैसेज करना ज़रूरी है। अब हमें पता नहीं था, हम नए नए थे, फर्स्ट डे ही एंटर हुए थे चेक रिपब्लिक, हमें भूख लग रही थी, हम रेस्टोरेंट चले गए गाड़ी खड़ी करके पार्किंग में, आके देखा तो क्लैंप लगा हुआ था उस पर।
अच्छा।
अब वो जो पोस्टर लगा के गए वो भी सारा उनकी लैंग्वेज में कुछ समझ नहीं आ रहा, कहाँ करे किसको कॉल। फिर एक दो लोकल लोगों को पकड़ा, उन्होंने फ़ोन लगाया, फिर वो ट्रैफिक पुलिस वाले आए, फिर उन्होंने इंडिया के पंद्रह सौ रुपये लिए, चालान काटा, क्लैंप हटाया, फिर जाने दिया।
ओ।
और भाई जो जैसे कारनेट ये जो पास जो गाड़ी का पासपोर्ट है इसमें कितना खर्चा आता है?
हाँ, ये खर्चा ना पहले तो ऐसा था कि आपका जितनी गाड़ी की वैल्यू है ना उससे डबल आपको उनको ना as a security money पे करके जाना पड़ेगा कि आप अपनी गाड़ी इंडिया में वापस लाओगे, वहीं पे छोड़ के या बेच के नहीं आओगे। जैसे आप अगर 20 लाख की गाड़ी ले जा रहे हो तो 40 लाख रुपए उनको एज अ सिक्योरिटी रख के जाना पड़ेगा। जब आप कार्नेट सरेंडर करोगे, इंडिया में आ गई आपकी गाड़ी, तो वो आपको 40 लाख रिटर्न कर देंगे। पर अब क्या करा है कि उन्होंने फिक्स कर दिया, पाँच लाख रुपए आपको सिक्योरिटी देनी है, चाहे आप बाइक ले जाओ चाहे गाड़ी ले जाओ, और एक लाख प्लस जीएसटी पे करना है एक साल के कार्नेट का।
तो मतलब मैंने छः लाख अट्ठारह हज़ार रुपये पे करे, जिसमें से पाँच लाख मुझे रिफंड मिल जाएगा जब मेरी गाड़ी इंडिया आ जाएगी और मैं कार्नेट वापस दे दूँ। तो ये होता है और वो एक साल के लिए वैलिड होता है।
ओके।
तो ये आपने सोचा नहीं था कि भाई इतना ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है पहले ही? कुछ हाँ।
इतने में तो पूरी ट्रिप निकल जाएगी, पूरी यूके दिल्ली की पूरी फ्लाइट, होटल वोटेल सब अगर इकोनॉमी क्लास करे तो पूरी ट्रिप ही हो जाएगी।
हाँ हाँ हाँ।